हेलो प्रेंट्स उन्नती कंप्टिशन क्लासिस में आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत हैं मैं उमेज लेके आने वाला हूं इसलिए इन सभी कोश्चन की इंपोर्टेंस आपके आने वाले एकजाम के विए बहुत अधिक इंपोर्टेंट रहते हैं ठीक है दोस्तों आप एक काम करिए पैन और पेपर लेके बैठिए अपने आपको राइट आंसर के लिए एक नमबर देना है और राइट आंसर के लिए 0.5 की नेगेटिव मार्किन करनेगा ठीक है आपका जो भी स्कूर बनता है उस स्कूर को कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बेजना मत बुलिएगा मैं उसके अपना फीडबेक दोंगा और ऐसा करने से दिखो क्या प्रॉफिट होगा सबसे बड़ा सवाल है कि भी प्रॉफिट क्या है इसमें सबसे बड़ा प्रॉफिट आपका यह होगा कि आपका पता चल जाते हैं तो इसलिए मॉप्स आप चाहिए यहां पर देखते हुए अपको कौन से सक्षन तो इसके मॉप्स आपको देना ही चाहिए अगर आप कमपेटिशन की तैयारी कर रहे हैं तो अब कोई दिखत नहीं कुछ कर रहे हैं या कोई कि अदर मैं है नहीं देता तो कोई नहीं जेएक यापार अगर इक gossip मे deepest 是 चलिए चलिए दोस्तों अगर यह वीडियो को पसंद है तो लाइक करना कमेंट बॉक्स में अपना स्कुर भीज़ना मच को अगर आप इस चैनल को फुर स्ट्रेल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना प्लिस मत बूदेगा सब्सक्राइब करना वीडियो के हैं आप करने कर दिए जनु करना ठीक है कि देखिए को नमर्वन में इसे याएगा पार्ट वन में बुलेगा करेक्ट ली सपैल नहीं है सही जो वर्ड है वह रजो कि छूस करना है देखिए अगर फद्द के तो यह जो है यह लैक्टिनेंट कि अजीब बात है इसके जो राइट स्पेलिंग वो क्या होती है आपको मैंने कहा हुँप क्प thếल sih में काहा था कि कुछ वर्ड users कि गिने चुने वर्ड होते हैं जिनको को मैक्सिम मार पूसता है जैसे आपका भूखे लेक्टिनेंट करना और सिग्रेट कि अधर आपने पूख देखा होगा तो उन सब की मैंने इस पैलिए आपको कहा था कि आप अधर एल आई एई यू टी ए एंड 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 टी लेटिन एंट ठीक है दोस्तों हरे कुश्चंस पर अपने वीडियो को पॉस्ट करना खुद अटेंट करना उसको अटेंट करना कि आप कितना सही देते हैं आंसर और कितना रॉंग उसके वाद ही आगे बढ़ना ठीक है द को पॉस्ट कर देंजिए और अपना राइट अंसर निकाल देखिए यह जो है यह एक्टुली है करनल ठीक है इसकी तो राइट इस्पेलिंग होगी वह होगी सी ओल ओ एंड एल एल ठीक है और राइट जो आंसर है वह है एक कुश्चिन नम्बर थार्ड बोके को को का स्वेश्य वह पादर की नियुक्त आजिए उसका जर्म दिन गारे चल शॉपिंग करने चाहते हैं रहुतकि इंपक्षैन की राइट इसकी क्या होती है उन्हें उसको पूछने बैढ गते तो शैयरत कंफिस दो गूता है जैसे लेक्टिन नहीं पर पूस्ता कूछ तो यहां पर जो booking हमागु तो अगर आपको spelling नहीं आते हैं तो अपने लोटो को लेखें जोगी आते हैं तीन spelling तो इसको लिखें और याद करें कई बार इसको लिखे पर याद करना और आपको यह वर्ड अच्छे से याद हो जाएगा कोश्चो सूममर के और हम बढ़ते हैं कोश्चन में सी क्मिटे अब इसका क्या होगी कै वीडियो को पॉस्अ घलिक ये मैं आपको बताना चाहूंगा इसका जो र्राइट नेता हूं इसमें टी वार रिपीट मैं और बाद होते हैं । अगर आप धिया डॉबल भार रिपीट होगा डॉबल टी दो बार रिपीट होगा उप्शन ऐ में ऑप्शन एक बात कर रहा हूं ठीक है इसमें तीन लेटर दो बार रिपीट होते हैं, अगें रिपीट करना हूँ आपसे, डबल M दो बार आया, डबल T दो बार आया, और डबल E दो बार आया, तो इसका राइट आंसर क्या है, A, हमारी जो कंडिशन फुल्फिल करता है, वो के वल आप्शन A ही फुल्फिल कर रहा है, ठीक है, बाकी सब में डबल M है, तो डबल T नहीं है, या डबल E नहीं है, ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा हमारे इसमें, 4 का A is the right answer, ठीक है, अब हम बढ़ते हैं, question number 5, क्योड़, question number 5, cigarette, जो लोग smoking करते हैं, दो मरपान जो करते हैं, तो वोगे cigarette होते हैं, तो तो इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर जो है, वो है B, C, I, G, A, R, E, Double T, E, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगया, B, question number 6, part 2, idioms and phrases, इसको बोलते हैं, मुहावरे, cock and bull story, क्या होती है, यह actually, मन घड़त कहानी होती है, अगर आप स्कूल से शुटी के बाद, बच्पन में आपने दोस्त के यहां बैठ गया, उसके आपने गेम खेल जो, तीन चाह गंटे आप लेड घड़त पहुचे, और घड़त इसमें पू मन घड़त कहानी, मन घड़त कहानी, मन घड़त कहानी जो बनती हो, उसे बोलते है, cock and bull story, मतलब made up story होती है, आप आप स्टोरी, या जिसका reality से कोई संबन ना हो, ठीक है? ये कुशन जो है, एक्जाम में कम से कौन लास्ट फिटिन एयर में, एससे के एक्जाम में, दस से बारा बाद, एडियम के रूप मेरी, पूछा गया है, ठीक है? एडियम की format में इसको रखा गया है, ये कुशन काफी बार repeat होता है, इसलिए मैंने स्मॉप टेस्ट में इसक आगे बढ़ते हैं, इसका राइट अंसर क्या होगा? C, ठीक है? आगे बढ़ते हैं, question number 7, question number 7 है, to die in harness, to die in harness, देखिए इसका बत्ति होता है, आखरी सांस तक कोई काम करना, देखिए कुश लोग होते हैं कि आखरी सांस तक लगे रहते हैं, काम करते रहते हैं, अगर वोई आखरी सांस तक काम करना, देखिए अगर आपको, इसका हिंदी मीनिंग पता एडियम का, तो आप easily option में से choose कर सकते हैं, टिक है? जैसे A, B, C, D, 4 option दिया, और मैं आपसे पूछी हूं कि इसका right answer क्या होगा? टिक लगाएंगे, बहुत जल्दी to work till death, अंतिम समय तर क्या है? कारिय करना, to die in hardness का right answer क्या है? A, to work in till death, टिक है? question number 8, gave in, देखिए gave in का मसलब होता है तुमारा, ये second form actually, टिक है? give in, बोलते हैं इसको, कभी-कभी आपको confuse करने के लिए एक्जाम में give in देता है, तो इसका मसलब होता है, थार मान लेना, ठीक है? और give up को मतलब क्या होता है? किसी इसको छोड़ देना, बीट में से, क्या है तर इस work को give up मत करना, मैं give up बिल्कुल नहीं करूँँ, मैं करना, start करने ही वाले थे, कि उसमें अपने क्या कर दिया, surrender कर दिया, तो इसका right answer क्या होगा, surrender, surrender का मतलब होता है, आत्म समर्पन कर देना, giving का मतलब क्या होता है, अपनी हाज सहम मान लेना, या फिर आत्म समर्पन कर देना, ठीक है? तो इसका right answer, C होगा, surrender, question number 9, tooth and nail, तेकि tooth and nail, जो idioms होता है, इसका जो, सही जो होता है, अगर एक छोटा बच्चा होता है, एक जामपल की दोर का रहा हो, एक छोटा बच्चा होता है, अगर उससे गुस्ता पर क्या करता है, वो अपने nail आपके skin पे चुबाता है, आपने पुरी तावत से प्रयास कर रहा है, अपन यजी आपको हैंट बल गया, टूथ और नेल, बच्चे को बास क्या होता है, तूथ और नेली तो होते हैं, पूछ करने के लिए, अपना गुस्टा पर जयन करने के लिए, ठीक है, तो टूथ और नेल का मतलब होता है, पूरी ताकत से, तो एवी चिड़ चाह अप्शन दीया राइट अंसर क्या वाज का ए विद आल इट्स पावर ठीक है कोशन नॉम्बर टैन अंडर दा वैदर अंडर दा वैदर तो इसका जो ABCD चार ओक्शन दिया है तू भी हैप्पी का मतलब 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 खुश होना तू भी अंजियस का मतलब मतलब चिंतिद होना तू भी इट कमदलब मतलब फेंड लगना तो इसका जो राइट जो एंसर होगा रहат ही मिदे अंडर तो इसका ँंसर होगा c तो यह वी इल कोक्ष्शन नॉम्र 12 कहता है उनसे आगलियो रचैने जो फोबिया को बसक्राइब ऑपने और टेकर पीयर ऑफ हाइट है अप्षीम भीयर क्टिनले स्पेसिश सेर्ष यह ब मैं या दी सिर्फ यह प्रॉतर फ्ट जो यह गीया फियर फटर्फ यह फिर उप सीखम होता है यह कुंकर ऑफाटर्फ न इस ते मेरा पाने तो द तो इसको बहुते हैं तो इसको बोलते हैं कोश्चन नुम्बर 12 है हमारा डंकीज यह देखे यहां पर अगर इसकी मीनिक को प्रिडिक्ट करें अगर हम पहले ही वन्दार लगाएं तो इसका सही आंसर आंसर नहीं दे सकते आपको इसका अंसर देने में बहुत कट नहीं होगी आप एक कामकरी इसका डिरेक्ट आप आपको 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 यह दो करें एक टिक हैं ए वेरी लॉंग टाइम ऑप्शन सी गदोर वाले साल कैसे होते हैं बहुत लंबे उड़ते हैं कटते ही नहीं है ठीक है भी घदोरी जिंदे के जी रहे हैं हम दो ऐसा बोलते हैं कुछ लोग तो मस्था क्छल रही है खुछ नहीं हो रहा है उसमें तो डंकी ऐसी यार होगा है काफी बच्छों का अंसर पता होगा वीडियो को प्रॉस करिए अपने राइट अंसर देजिए इसका जो होता है वार्सी कलेंडर जिसमें नक्षत्र की पोजिशंस भी साथ में दे गई हो ऐसा कलेंडर जिसकी नक्षत्र की मतलब राहू यहां बैठा है के तु यहां बैठा ह है इसको बोलते है कर अंतलब बी हमारा जो है आपे राइठ light dresser होगा इसको कि रहकीалы कुछताम फेस्टेवल होते हैं नक्षत का रखी पुरी जानकारी होती है हर एक दिन पे एक एक रासी की डीटेल दी होती है कि वरस रासे में होगा कन्या में ये होगा मितूर entsprechative तो पंचांट बोलते हैं इसको आल मनक का मत्रब क्या होता है पंचांट तो राइट हांस नमरा क्या है बी कुश्चन नमर 14 है वन वर्ड सब्स्टिटूशन की हम बात कर रहे हैं पार्टू में ठीक है इसका मत्रब यह हुआ जो दोनों हाथों से इसली काम कर सकता हो जो इसली तरीके से आप उसके बलों के राइट से लिखना है हां जी राइट से लिखते हैं लैट से लिखना है कोई दिलाव की लिख रहा हूं जो दोनों हाथों के एक साथ काम कर सकता है अपने हाथ से ठीक है ऐसे विखते को हम क्या बोलेंगे तो ऑप्षिंट मतलब होता है मनमौजी जो निस्टेवल हो कभी आज उसने कोई काम कर लिया कर कोई काम कर लियाव यह में आपका है एंबी डेक्स्टर ठीक है एंबी डेक्स्टर का जो मीनिंग होता है दोस्तों वो जो राइट आंसर है वो राइट आंसर भी है जो दोनों हाथों का यूज कर सकता है ठीक है ऑप्शन सी में है ए एबी डीयस इसको बोलते हैं जल थल चर्ट जो जर्मीं भी चल सकें और थल में भी चल सकें बतलब जो दोनों तरफ रहता है दिसंवाकरमच जल में भी रहता है और जमिन पर भी रह सकता है ऐसे बहुत सारे जीबयंतु हैं जो दोनों तरफ चल सकते हैं यहां पर पूछ रहा है वह वान वो इस थी यहां देखती की बात कर रहा है तो गेंटी के जो राइट आंसर होगा वह बी ठीक है दोस्तों देखें मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप देके कुश्चन को पूरी इमानदारी से अटेंड कर रहे होंगे नंबर कुश्चन नमर फिप्टी में हमसे कहता है इस्टेट ऑफ लॉवलेस्नेस ठीक है इस्टेट में पूरा क्या हो डिसॉडर हो जहां से की कानून को नहीं मानता हो जहां से कानून की कोई कदर नहीं हो तो इसमें A, B, C, D, चाल अप्शन दिये हैं पहला ए जो है इसका मतलब इसका मतलब होता है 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 इसका मतलब होत कोई management ही ना हम जहाँ पर जिसका जो मर्गी मान आ रहा है वो कर रहा है को जिसके को काजी दे रहा है को जिसके को मार रहा है दिल नहीं दूढ बढ़ती जा रही है तो यह होता है अनाप्टी जो कयास का मतलब होता है कयास का मतलब फुरा हल होता है और आपका aymal ayn spins on एक सेंटेंस को हमको इंपरूब करना एक सेंटेंस देगा अगर हमको इंपरूब करना है हमब तो उसके जबेर क्या यस नगएगा, वह वो दाना है यहांको, डिस्पाइट ऑपर्ड ऑज वी। इस अने बडू सबसेद, यहां जो डिस्पाइट है ना, डिस्पाइट के सांथ, ऑफ नहीं लगाते कभी भी, यह प्यां लगना, डिस्पाइट के सांथ, कभी भी पहले बात तो आफ नहीं लगेगा, सिंपल डिस्पाइट आएगा, ठीक है, मसलब उसका राइट आपसर क्या होगा, ए होगा, ठीक है, डिस्पाइट में अच्री पहले से आफ लगा होता है, डिस्पाइट का मतलब होता है विरोथ करना, क्रोथ लगाना करना किसी के प्रती, ठीक है, कॉश्चन नमबर 17, कॉश्चन नमबर 17 है, हैड आई बी इन यूर प्रेस, आई वुड हैब टेकन दा राइट मोड, ठीक है, यदि में आपकी जगे होता, तो मैंने सही डिसीजन लिया होता, इसका सही मिनिक्या है हिंदी में ये, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हर चीज बिल्कुल फिट है, यहाँ पे इम्पर्वमेंट की कोई अवश्चता नहीं है, तो यहाँ पे राइट आउंसर क्या होगा, डी, नो इम्पर्वमेंट, कोईशन नमबर 18, कोईशन नमबर 18 में हमसे कहता है, यहाँ पर, कोचिक इंसिट्यूट ओफ डैली, और फाल, ओर सुपेरियर तू भोपाल, ठीक है, यहाँ पे कह कर रहा है, कोचिक इंसिट्यूट ओफ डैली और फाल, यह कोचिन्स कई बार पूछार जा चुका है, SST के एक्जाम में, यहाँ हमें डैली के कोचिंग की भोपाल से तुलना कर रहा है, यहाँ क्या करना है, हमको तुलना कर रही है, तो तुलना यह सेंटर से जो कर रहा है, डेली के कोचिंग की बोपाल के कोचिंग से तुलना करना है जबके तुलना हम बराबर की चीज़ों में करते हैं यह सब को पता होगा तो coaching institute क्या यहां पर बहु वचन है plural है तो हम यहां दोज लगाएंगे दोज टी एच ओ एस ई दोज लगेगा तो right answer क्या होगा B, dose of भुपार is the right answer B क्या यहां पर हमारा right answer है ठीक दोस्तों Question number 19 Question number 19 हमसे बोलता है When he came to meet me I was playing tennis for three hour यहां time दिया है since or four का use present perfect tense में करते हैं अगें repeat कर रहा हूं यहां पर क्या दिया है time दिया है ठीक है और इसका जो use होता है वो क्या होता है present perfect tense में लेकिन यहां game है game जो क्या है past tense को denote कर रहा है indicate कर रहा है हमको कि game क्या past tense है हम यहां पर past perfect tense का use करेंगे किसका use करेंगे past perfect tense का use करेंगे past perfect tense में हम क्या लगाते हैं past perfect tense में दोस्तों हम लगाते हैं head plus bead तो हैं और बीन कहां पर लगा वाहा है है और बीन लगा हुआ है he never लगा वायो और ए अप्षिन स्वी में तो राइट अंसर क्या होगा इसका पाई है नियुन प्लेइं ठीक है दोस्तों उमीद कर रहा हूँ कि आपको ये मॉख टेस्ट अच्छा लग रहा होगा आप इसको टेंड कर रहे होंगे नंबर दे रहे होंगे उसको इंजॉय कर रहे होंगे ठीक है चलिक जोस्तों बढ़ते हैं कोस्टन नूमबर 20 की ओर यह जो sentence है यह sentence है इसमें जो भी रूल इस्तेमाल हो रहा है दोस्तों बच्चों वो बहुत important रूल है जिसे आता है तो उसकी त्यारी बहुत अच्छी चल रहे हैं अगर आप इस वीडियो को पॉस्ट करते हैं राइट अंसर निकालते हैं मेरे अंसर ते मैच करते हैं अगर आ अंसर राइट आता है तो रियर में आपका इंग्रीज के रूस काफी स्ट्रॉंग है बच्चों जिसको नहीं आता है वो इस रूल को लिखेगा जरूर ध्यान से दिखिए राम एंड श्याम राम एंड श्याम दू नौट राइप फिजिक्स डॉंट दे यह कोश्चिन टै कोशन से कुशन टाइंग टैम में जो थे दू पार्ड होते हैं एक स्टेट्मेंट और सेखिंड जो बार होता है कुशन स्टैक्स से बना होता है अगर स्टेट्मेंट नौट से यूज हो मतब नगटिव सेंस देती हो तो टैग हमेशा पॉसिटीव या अफर्मेटिव में ह थीम्हेर पर रूरूम तो यह अगया तो यहां पर जो आएगा यहां पर इसमिtechn Еज कंगै ces देख, ठीक है, तो रही हमसे क्या होगा, इसका 20 का, B, ठीक है, अब हम बढ़ते हैं, questions number 21 की ओर, propensity, propensity का जो मतलब होता है, वो हमसे इसका synonymus पूछ रहा है, इसका same meaning पूछ रहा है, same alternate पूछ रहा हमसे क्या होगा, ठीक है, चार option दिये है, ABCD, options A, dirt, dirt का जो मेनिंग होता है, वो होता है, coming, ACME का मतलब होता है, सरवोच बिंदू, ठीक है, C का जो होता है, inclination का मतलब होता है, जुकाव, condemnation का मतलब होता है, आलोशना करना, condemnation का मतलब होता है, बुराई करना, किसी के निल्दा करना, तो प्रोपैंसिति का मसलब होता है जुका तो इसका राइड अंसर क्या होगा? C. C is the right answer. Question number 22. Same meaning कालना उनको इसका भी same अट क्या होगा? Sub-Age. Sub-Age भी बोलते हैं इसको. इसका जो Hindi meaning होता है, वो होता है किसी चीज को कमजोर करना, बरबास करना. Options A जो है, वो है, construct करना मतलब बनाना, जिसका meaning नहीं हो सकता. B options है, repent, repent का मतलब होता है, पश्चाताब करना, अपनी गलती को मांगना. C जो होता है, C का जो meaning होता है, in-capacitate. इसका जो meaning होता है, किसी चीज को weak करना. To write answer क्या होगा? C. D का जो meaning होता है, वो होता है, noisy. ठीक है, pandemonia को होता है, noisy. तो 22 का जो right answer है, वो है C. Question number 23. 23 है, site, C, I, T, site गोता है इसको. इसका मतलब होता है, example, उधारण. ठीक है, ABCD चार option किया है, जैसे ही quotations होती है, quotations. किसी ने कहा, तो हमके कहते है, quote का sign लगा ज़ते हैं, ठीक है? इसका मतलब होता है, quote. कहता है, उसकी quotations काती है, चलवीद, उसकी बात कहीती है, quote की वास्तव में, ठीक है? तो, यहाँ भी तो right answer होगा, वो होगा C, quote. विजिट का मतलब किसी होता है, scatter का मतलब किसी इसको विकराना या ठराना होता है, ठीक है, तो उसका right answer क्या होगा, quote. question number 24, question number 24 में कह रहा है, abate, abate का मतलब होता है, help करना, किसी इसको support करना, एक होता है, a, b, a, t, e, तो उसको इससे रेक मत करना यह A, B, E, T है इसका मतलब बोथा किसी को support करना, किसी के ताहरता करना A, B, C, T चार ओक्षन दिया है A, options में दिया है इसका confiscate इसका मतलब बोथा किसी इसको jump कर लेना ठीक है किसी इसको arrest कर लेना, किसी इसको अपना ब्राम लेना जो जैसे इंदी का तरीके से B, condomin का मतलब होता है बुराइ करना, delay का मतलब किसी इसको delay कर देना, postpone कर देना D, का मतलब होता है support तो यहां पर right answer क्या होगा? D D, 25 है हमारे पास question का 25 यह वेडियो पास mock test का आखरी question से red dress ठीक है न, red dress का मतलब होता है तुमारा rectify करना, किसी इसको correct करना, ठीक है? A, B, C, D, चार option नहीं है, send, put in, put right या complicate, तेभी complicate का तो मतलब होगा जेडिन कर देना, किसी इसको बिगाड़ देना, ठीक है? तो इसका तो right answer है, हो है C, question number 25 का right answer क्या है, put right correct नमर क्या होता है, right करना, किसी इसको tick करना, तो इसका जो यह right answer होगा, वो होगा C, मतलब उसको right कर देना, ठीक है तो दोसे इसी के साथ हमारे mark test की 25 के 25 questions complete होते हैं, आपका जो भी score बनता है, जो भी final score बनेगा आपका, वो comment box में मुझे जरूर लिखें, ठीक है? और अगर ये video आपको पसंद आया तो please, इसको like करना मत भूरिएगा, आपका score card आपके सामने हैं, आपके जो भी number, जो भी number आ र हैं, 18-25 questions के बीच में आपके number हैं, सही, तो आपके performance काफी outstanding है, high chances हैं, आपके selections के, ठीक है, 16-18 हैं, तो excellence है, very good chances, 15-18 में हैं, आपका very good, good but practice, सही तो है, लेकिन practice के आपको आभश्रक्ता है, 10-15 में आपका below average practice hard करिए, अगर 10 number से कम हैं आपके number, तो काफी condition काफी poor है, learn concept and practice hard regular, ठीक है, दोस्तों, ये था हमारा एक mock test, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये mock test पसंद आया होगा, अगर ये mock test आपको पसंद आया हो, तो please इसको like करना मत बोलिए, और comment box में अपनी number मुझे को जरूर भेजना, मैं wait करूँ है, आपके मांस का कि आपके number आये, और इस video को जो भी आपके friend हैं, competitions की त्यारी कर रहे हैं, उन तक भेजने का पूरा परियास करिए, क्लिक करिए, उनको भीजिए ये mock test, उनको भी भेजना जो competition की त्यारी कर रहे हैं, उन्हीं friend तक ये video share करना है, जो competitions की त्यारी कर रहे हैं, किसी CA वाले को, किसी medical का, कोई friend आपको त्यारी कर रहे है, medical की, एक रहे हैं, तो उसके लिए ये video त्यारी कर रहे हैं, इसमें वही question की त्यारी कर रहे हैं, तो प्रिवेस एक्जाम में कई बद पूछे गए हैं, और इस पर maximum focus करना, वाकैब में अगर आप week हैं, वाकैब सबको डर लगता है, याद नहीं होती है, तो एक playlist है इस चैनल के अंदर, पैजिस्वरी publications के नाम से, उसमें कावी सरी वाकैब है, वाकैब को हमने निमोनिक मैथड के द्वारा याद करा है, निमोनिक मैथड है कैसा मैथड होता है बच्चो, हम जिसमें एक एक वर्ड को real life के example से जोड देते हैं, और उसको याद करने का परियास करते हैं, इस मैथड को काफी बार यूज करा गया, बनकि इसको अडाव्त कर लिया गया है, अपना लिया गया है, महां के एक वाकैब कर याद करी आती है, तो निमोनिक मैथड के द्वारा ही याद करी आती है, और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप भी उस वीडियो को देखेंगे, उस प्रेलिष्ट पर देखेंगे और वोकेब याद करने का परियास करेंगे उसमें जो भी वोकेब है वो आपके MTS, NDC और SST के जो भी आस्पिरेंट हैं जो भी एक्जाम हुए थे उस सभी questions का तो उस सभी world का उस भूप में collections है वो समझाया कि आपको आप देखेगा इसी के साथ मैंने तहूं आप स्यार दिता उन्नती competitions classes के को एक टीन की और से आपको आपके आने वाल एक्जाम के लिए all the best मिलता हूं जल्द एक नई मॉप्रेस्ट के साथ धन्यवार्द